नमस्कार दोस्तों, m.k electrical में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज ये तूफानी पंखा हमारे यहाँ रिपेयर होने के लिए आया है। तो दोस्तों इसे हम चेक करते हैं कि इसकी स्टार्टिंग कॉइल और रनिंग कॉइल दोनों बोल रही हैं या नहीं बोल रही हैं। तो दोस्तों हमने देखो ये रनिंग कॉइल पहले चेक की, ये नहीं बोल रही है। दोस्तों इसके बाद हम स्टार्टिंग कॉइल चेक करेंगे, स्टार्टिंग हमारी बोल रही है या नहीं बोल रही है। ये देखो इस तरीके से करते हैं दोस्तों, ये एकदम ओरिजिनल तरीके से मैं आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ दोस्तों। आप देख सकते हैं स्टार्टिंग भी नहीं बोल रही है और रनिंग भी नहीं बोल रही है। तो दोस्तों हम देखते हैं कि हमारा फैन देखो कहीं कटा हुआ तो नहीं है, चूहे वगैरह काट गए हों या कोई जल गया हो तार। तो आप देख सकते हैं ये देखो चूहों ने काटा है, ये ये इसकी दोनों कॉइलें काटी हैं, स्टार्टिंग भी काटी है और रनिंग भी काटी है। तो दोस्तों कटे हुए तार हमने अलग अलग कर लिए हैं दोस्तों। उसके बाद हम इसको सीरीज से चेक करेंगे। मैं आपको बता दूं कि इसको सीरीज से कैसे चेक करेंगे और दोस्तों चेक करने के बाद कौन सा तार किसके साथ जुड़ना है जिससे हमारा फैन ठीक हो जाए। तो देखो हम सीरीज से इसे चेक करते हैं। सबसे पहले हम ये स्टार्टिंग कॉइल है इसको चेक करते हैं जो कटी हुई निकली है भीतर की साइड। ये देखो हमने स्टार्टिंग कॉइल पर लगाया एक तार, उसके बाद जो टूटे हुए तार हैं उन पर एक एक करके हम इसको छुलाते हैं तारों को, ये देखना। और जौन से तार पर सीरीज बोलने लग जाए, ये देखो हम छुला के देख रहे हैं, इस तार पर हमारी सीरीज बोल रही है। तो इसका मतलब ये है कि एक सिरा तो हम इसे लेते हैं, एक सिरा तो हमने ये पकड़ लिया अपने हाथ में, इस पर कोई निशान वगैरह लगा देते हैं जिससे हमें पता लगे कि यही तार था। तो दोस्तों उसके बाद स्टार्टिंग कॉइल की दूसरी तरफ वाले सिरे को लेते हैं, फिर उसको इस तरीके से चेक करते हैं। ये देखो हर एक तार पर छुलाएंगे हम, जिस पे बोलने लग जाए हमारी सीरीज तो वही तार ये समझ लो ठीक है। ये देखो इस तार पर बोलने लग गई, तो देखो इस तार को हम जो है निशान से अलग कर लेंगे, ये देखो निशान लगा के। उसके बाद इसको छील लेते हैं हम। इस पे जो जो इंसुलेशन बार्निश होती है दोस्तों उसको हम अलग कर लेते हैं। जिसके बाद में जो दोनों सिरे थे, यानी कि स्टार्टिंग की एक तार से जिधर का साइड बोला था और दूसरे तार से जिधर का साइड बोला था, उन तारों को हम आपस में जोड़ लेते हैं। ये देखो हमने यही किया है दोस्तों। हमारे यहाँ पर आपको ओरिजिनल वीडियो ही मिलेंगी। ये देखो दोस्तों कोई भी फेक वीडियो नहीं मिलेगी। ये देखो हमने जोड़ ली है। और दोस्तों अब हम इसके बाद में हम चेक करेंगे कि हमारी स्टार्टिंग कॉइल ठीक हुई या नहीं हुई। तो देखो हमने स्टार्टिंग कॉइल चेक करने की कोशिश की है। ये देखो दोस्तों हमारी स्टार्टिंग कॉइल बोलने लगी है। तो दोस्तों हमारी एक कॉइल तो हमारी ठीक हो गई है, एक हमारी वाइंडिंग पूरी तरह ठीक हो गई है। उसके बाद हम रनिंग कॉइल देखते हैं, ये भी नहीं बोल रही है। और दोस्तों हम इसको बताऊं कैसे चेक करेंगे, तो ये देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक सिरा पकड़ते हैं। एक सिरा पकड़ने के बाद में ये जो है राउंड फिगर में ऐसे घूम रही है। उसके बाद हम इसका दूसरा सिरा चेक करते हैं, जिसे हम अलग छील लेते हैं किसी से या छिला हुआ हो तो हम चेक करते हैं सीरीज से। तो देखो एक सिरा हम चेक करेंगे इस इससे हमें ये पता लगेगी कि हमारी ये कॉइल ठीक है या नहीं है। एक एक कॉइल करके चेक करेंगे हम। ये देखो मैंने एक सिरा पकड़ लिया है और पूरी कॉइल का जो लास्ट सिरा है उससे हम चलाएंगे तो ये देखो ये कॉइल ठीक है हमारी। उसके बाद ऐसे ही हम इससे आगे जो दूसरी कॉइल आएगी उसको भी सीरीज की सहायता से चेक करेंगे। दोस्तों मैं बिल्कुल ओरिजिनल वीडियो आपके सामने बना के दिखा रहा हूँ दोस्तों, इसमें कोई भी कोई भी कमी नहीं है, अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखो ये पहले सीधा घुमा था, उल्टी कॉइल घूमी थी, कॉइल का लास्ट सिरा हमने निकाल लिया है। हम इसको भी सीरीज से चेक करेंगे। इसका मतलब ये है कि पहली कॉइल ठीक थी, दूसरी कॉइल ठीक है या नहीं है, इससे पता लग जाएगी हमें। तो दोस्तों हमारी देखो दूसरी कॉइल ठीक नहीं है, इसका मतलब जो भी फॉल्ट है वो इसी कॉइल में है। अब हम इसी कॉइल को चेक करेंगे अच्छे से। देखो मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। उसके बाद हम दूसरा सिरा पकड़ेंगे इसका, दूसरे सिरे से हम ये देखेंगे कि बाद वाली जो दो कॉइलें हैं वो इस कॉइल की लास्ट तक बोलेगी या नहीं बोलेगी। ये देखो ये दूसरा सिरा पकड़ा हमने और दूसरा सिरा पकड़ने के बाद जहाँ पे हमें लास्ट नहीं बोल रही थी पहली कॉइल, वहाँ पे छुड़ाने की कोशिश की तो वो बोलने लग गई है। दोस्तों दोस्तों अच्छे से समझना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। ये जो हमने मार्क कर ली है कि हमारी इस कॉइल में जो भी कमी है इसी कॉइल में है। दोस्तों अब हमें अच्छे से पता तो लग गई है कि हमारी इस कॉइल में ही कमी है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे कि इस स्टेटर को निकालेंगे। स्टेटर को निकालने के बाद में हम दोस्तों ये देखेंगे कि हमारा कहाँ से ख़राब है कहाँ से नहीं है। तो दोस्तों आप किसी भी तरीके से इसको निकाल सकते हैं। ये देखो मैंने निकाला है अभी। उसके बाद मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा अच्छे से, ओरिजिनल तरीके से, बिल्कुल ओरिजिनल तरीके से बताने की कोशिश करूँगा कि ये हमने मार्क की हुई देखो हमारी कॉइल है, ये देख सकते हैं आप। तो हमारा देखो यहाँ से तार कटे हुए निकले हैं, दूसरी कॉइल पर जाने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो दोस्तों हमें पता लग गई कि हमारी इसी कॉइल में जो भी फॉल्ट है इसी में है। दोस्तों अच्छे से समझना, कोई भी चीज़ समझ में ना आए तो मुझे कमेंट्स करना, मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा। दोस्तों इसी तरह से जैसे हमने पहली वाली कॉइल चेक करी थी ऐसे ही इसको चेक करें। देखो रनिंग कॉइल हमने ऐसे ही चेक करी है कि एक सिरा पकड़ेंगे उसके बाद कटे हुए तार पर कहीं ना कहीं छुलाएंगे। देखो मैं छुलाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो इसका मतलब ये है कि एक तार तो ये है एक सिरे का, कि यहाँ से हमें पूरी जो है सप्लाई पहुँच रही है वहाँ तक। उसके बाद हम स्टार्ट रनिंग कॉइल का दूसरा सिरा पकड़ेंगे। दूसरा सिरा पकड़ने के बाद में हम उसे भी ऐसे ही चेक करेंगे कि हमारा कौन सा तार किससे कनेक्ट है। ये देखो मैंने कोशिश की है दूसरे सिरे से, और इससे हमें ये पता लग जाएगी कि हमारा कौन सा तार और कौन से तार से लगना है। देखो मैं अच्छे से, देखो ये तार है एक, इसको भी हम इंडिकेट कर लेते हैं कि यही हमारा सिरा दूसरी तरफ लगेगा। तो दोस्तों इसका इंसुलेशन हटा के इसको दूसरे तार से जोड़ देते हैं जो हमारा दूसरी कॉइल से बोल रहा था। दोस्तों हमने जोड़ के ये मोटर कंप्लीट कर ली है। अब हम इसको चेक करेंगे सीरीज से। ये देखो मैं भी बताता हूँ। सबसे पहले हम स्टार्टिंग चेक करते हैं। ये देखो हमारी कॉइल बोल रही है। उसके बाद हम रनिंग कॉइल चेक करते हैं। देखो रनिंग कॉइल हमारी ये भी बोल रही है। तो दोस्तों उसके बाद में हम ये देखते हैं कि ये कॉइलें आपस में चारों बोल तो नहीं रही हैं। उसके बाद इसकी अर्थिंग चेक करते हैं, कहीं स्टेटर में करंट तो नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो हमारी बन के कंप्लीट हो गई है, मोटर भी हमारी बन के कंप्लीट हो गई है दोस्तों। इसके बाद हम इसको चला के दिखाएंगे आपको। ये देखो हमने अच्छे से कस लिया है इसको। इसकी सेटिंग अच्छे से ही बिठानी पड़ेगी आपको, आवाज़ ना हो ज़्यादा या स्टेटर किसी से नहीं लगे, आर्मेचर से टकराए नहीं। तो दोस्तों वीडियो में अच्छे से समझाने की कोशिश की है मैंने। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट ये भी है कि हमारी जो स्टेटर की कोयलें हैं वो इस बॉडी से टच तो नहीं हो रही हैं। तो सबसे पहले हम इसको देखने की कोशिश करते हैं दोस्तों। ये मैंने पेचकस से चेक की है कि कोई भी बॉडी से टच नहीं है दोस्तों। दोस्तों वीडियो में भरपूर नॉलेज मिलेगी आपको दोस्तों। उसके बाद में मैं आपको इसके कनेक्शन करके दिखाता हूँ कि इसकी जो है रफ्तार या इसकी जो है स्पीड किस हिसाब से आई है। ये देखो मैं भी आपको कनेक्शन करके दिखाता हूँ दोस्तों। एक स्टार्टिंग और एक रनिंग को एक जगह जोड़ देते हैं और एक स्टार्टिंग और एक रनिंग में हम कंडेंसर लगा देते हैं। उसके बाद हम इसको चलाते हैं। ये देखो मैंने चलाने की कोशिश की है। ये देखो फैन घूमने लग गया है, स्पीड भी काफ़ी अच्छी आई है दोस्तों। इस तरीके से हम अपने फैन की रिवाइंडिंग होने से बचा सकते हैं दोस्तों। रिवाइंड नहीं करके हम इस तरीके से ठीक कर सकते हैं और अपने काफ़ी पैसे बचा सकते हैं दोस्तों। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। मैंने बहुत मेहनत की है इस वीडियो को बनाने में दोस्तों। आपको मेरे चैनल पर कोई भी फेक वीडियो नहीं मिलेगी दोस्तों। दोस्तों आगे मैं वीडियो में ये बताऊंगा कि इसको रिवाइंड कैसे करते हैं, इसमें डाटा क्या होता है। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।